एनडीए सरकार में मुख्यमंत्री रहे nitish kumar अब rjd के साथ मिलकर मुख्यमंत्री बनने जा रहे हैं। राज्यपाल को इस्तीफा उन्होंने इससे पहले सौंपा मंगलवार को और nitish kumar आठवीं बार सीएम पद की शपथ ले रहे हैं। आज हम आपको इस रिपोर्ट में बताएंगे कि आखिर कैसे नीतीश 22 सालों में सात बार सीएम बने। नीतीश पहली बार साल 2000 में सात दिन के मुख्यमंत्री बने थे। अगले 22 साल में अब तक वो कुल सात बार सीएम पद की शपथ ले चुके हैं, यानी नीतीश आठवीं बार मुख्यमंत्री की शपथ ले रहे हैं। ये अपने आप में एक बड़ा रिकॉर्ड है, क्योंकि देश में सबसे लंबे समय तक मुख्यमंत्री रहने वाले नेता भी इतनी बार शपथ नहीं ले पाए हैं। इस बीच ये जानना अहम है कि nitish kumar को रिकॉर्ड आठवीं बार शपथ लेने की वजह क्या है। आखिर देश में सबसे लंबे तक किसी राज्य की कमान संभालने वाले नेता इस रिकॉर्ड को कैसे नहीं बना पाए? इसके अलावा वो कौन-कौन से मुख्यमंत्री हैं जिन्होंने पांच बार सीएम पद संभाला है, आइए जानते हैं। 22 साल में nitish kumar का आठवां शपथ ग्रहण कैसे, पहले तो ये जान लीजिए। साल 2000 सबसे पहले पहली बार सिर्फ सात दिन के लिए सीएम बने थे nitish kumar और 3 मार्च 2000 को उन्होंने सीएम पद की शपथ ली थी। हालांकि बहुमत न जुटा पाने की वजह से उन्हें 10 मार्च 2000 को ही अपने पद से इस्तीफा देना पड़ गया था। इसके बाद बिहार में 2005 में हुए चुनाव में नीतीश भाजपा के समर्थन से दूसरी बार मुख्यमंत्री बनने में कामयाब हुए थे। 2010 में उन्हें विधानसभा चुनाव में एक बार फिर जनता ने नीतीश को सीएम बनाया था, तो ये 2010 हो गया। इसके बाद में 2014 हार की जिम्मेदारी के लिए उन्होंने पद छोड़ दिया था। लोकसभा चुनाव आपको याद होगा, लोकसभा चुनाव में जबरदस्त जीत मिली थी bjp को और चुनाव में bjp के खिलाफ पार्टी के खराब प्रदर्शन की वजह से उन्होंने सीएम पद से इस्तीफा दे दिया था। इस दौरान उन्होंने जीतन राम मांझी को मुख्यमंत्री पद सौंपा था। हालांकि 2015 में जब पार्टी में अंदरूनी कलह शुरू हुई तो नीतीश ने मांझी को हटाकर एक बार फिर खुद सीएम पद ग्रहण कर लिया था, यानी फिर से शपथ ले ली थी। 2015 में महागठबंधन के साथ उन्होंने जीत दर्ज की थी। 2015 के विधानसभा चुनाव में महागठबंधन यानी jdu, rjd, कांग्रेस और लेफ्ट गठबंधन, ये जो महागठबंधन अभी आपको दिखाई दे रहा है ये फिर से बन गया। यानी सारे गठबंधन पहले से तय हैं, पहले से चले आ रहे हैं, कोई नए नहीं है, जो कि एक बार फिर सत्ता में आ गया है। एनडीए के खिलाफ जीत के साथ nitish kumar एक बार फिर बिहार के मुख्यमंत्री बन गए थे। ये कुल पांचवी बार रहा जब नीतीश ने सीएम पद की शपथ ली। फिर 2017 में तेजस्वी पर लगे आरोप और महागठबंधन छोड़कर एनडीए से जुड़ गए थे। rjd और डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव के खिलाफ जो भ्रष्टाचार के आरोप लग रहे थे, उससे nitish kumar ने महागठबंधन से अलग होने का फैसला ले लिया था। उन्होंने जुलाई 2017 में ही पद से इस्तीफा दिया और एक बार फिर एनडीए का दामन थामकर सीएम पद संभाल लिया। 2020 में jdu की कम सीटें थी, फिर भी वो सीएम बने। 2020 के विधानसभा चुनाव में एनडीए गठबंधन ने जीत हासिल की, हालांकि jdu की सीटें भाजपा के मुकाबले काफी घट गईं। इसके बावजूद nitish kumar ने सीएम पद की शपथ ली। हालांकि भाजपा में उनके मुख्यमंत्री पद को लेकर लंबे समय तक पसोपेश की स्थिति रही। अब नीतीश ने एनडीए से अलग होने का ऐलान कर एक बार फिर से इस्तीफा दे दिया है।
बाईस महागठबंधन में लौटे और अब आठवीं बार सीएम। एनडीए से अलग होने के बाद ठीक बाद में nitish kumar ने, और ऐसा कहना भी गलत नहीं होगा कि पहले से ही ये सारी चर्चाएँ चलती रहती है। इफ्तार पार्टियों के दौरान जब मुलाकातें हो रही थी तभी ये कयास लगने लग गए थे कि अब nitish kumar नई दिशा में जा रहे हैं। rjd के नेतृत्व वाले महागठबंधन से जुड़ने का ऐलान कर दिया। महागठबंधन में वो पहले भी रह चुके हैं। इसी के साथ ये तय हो गया कि nitish kumar आठवीं बार मुख्यमंत्री बनेंगे और शपथ ग्रहण का ऐलान भी हो गया था। कहा गया कि इसमें सिर्फ सीएम और डिप्टी सीएम शपथ लेंगे, बाकी मुख्यमंत्री क्यों नहीं रिकॉर्ड बना पाते हैं, इसको भी इस रिपोर्ट में हम आपको समझा देते हैं। nitish kumar के बाद सबसे ज़्यादा मुख्यमंत्री बनने का रिकॉर्ड हिमाचल प्रदेश के virbhadra singh और तमिलनाडु की सीएम जयललिता के पास रहा है। virbhadra singh के बारे में बताएं आपको, उन्नीस सौ तिरासी में पहली बार मुख्यमंत्री बने, उन्नीस सौ पचासी में उन्होंने फिर चुनाव जीता और सीएम पद की शपथ ली। इसके बाद उन्नीस सौ तिरानवे, उन्नीस सौ अंठानवे, दो हज़ार तीन और दो हज़ार बारह में वीरभद्र फिर हिमाचल के सीएम बने। दो हज़ार सोलह में भाजपा के खिलाफ हार के साथ ही उनका राजनीतिक करियर ढलान पर चला गया। अब बात करते हैं जयललिता की। बड़ा अच्छा उनका कार्यकाल, लंबा कार्यकाल रहा। j jaylalitha, छह कार्यकाल वाले मुख्यमंत्रियों में तमिलनाडु की जयललिता का नाम भी आता है। वो पहली बार उन्नीस सौ इक्यानवे में मुख्यमंत्री बनी। इसके बाद दो हज़ार एक में उन्होंने चुनाव जीतकर दूसरी बार, आ, सीएम पद की शपथ ली। हालांकि भ्रष्टाचार के एक मामले की वजह से उन्हें पद छोड़ना पड़ा था। जयललिता के तीसरी बार मुख्यमंत्री बनने का मौका दो हज़ार दो में ही आया, जब कोर्ट ने उन्हें बरी कर दिया। वो दो हज़ार छह तक सीएम रहीं। दो हज़ार ग्यारह में उन्होंने एआईएडीएमके को फिर से जीत की दहलीज तक पहुंचाया। दो हज़ार चौदह में आय से ज़्यादा संपत्ति के मामले में उन्हें पद छोड़ना पड़ा था। हालांकि दो हज़ार पंद्रह में बरी होने के बाद उन्होंने पांचवी बार सीएम पद की शपथ ली। दो हज़ार सोलह के विधानसभा चुनाव में पार्टी को जीत दिलाने के बाद जयललिता छठी बार तमिलनाडु की सीएम बनी। पवन कुमार चामलिंग, भारत में सबसे लंबी अवधि तक मुख्यमंत्री रहने का रिकॉर्ड सिक्किम के सीएम पवन कुमार चामलिंग के पास है। चामलिंग ने उन्नीस सौ चौरानवे, उन्नीस सौ निन्यानवे, दो हज़ार चार, दो हज़ार नौ और दो हज़ार चौदह में चुनाव जीता और सीएम पद ग्रहण किया। यानी अट्ठाईस साल लंबे करियर में भी चामलिंग सिर्फ पांच बार शपथ ले पाए हैं। इत, इत, इतना लंबा कार्यकाल जो है वो nitish kumar का नहीं रहा, लेकिन शपथ आठ बार ले लिए। तो सबसे ज़्यादा शपथ का रिकॉर्ड जो है वो nitish kumar का, ये समझिएगा। ज्योति बसु एक बहुत महत्वपूर्ण नाम है, एक समय तक बहुत बड़ा इनका रिकॉर्ड अनब्रेकेबल रहा। इस पश्चिम बंगाल के पूर्व मुख्यमंत्री ज्योति बसु के पास ये रिकॉर्ड रहा है। बसु उन्नीस सौ सतहत्तर से लेकर दो हज़ार तक लगातार बंगाल के मुख्यमंत्री बने रहे, सतहत्तर से दो हज़ार तक। इस दौरान उन्होंने कुल पांच बार मुख्यमंत्री पद की शपथ ली। चूंकि उन्होंने अपने पद से इस्तीफा नहीं दिया था, इसलिए शपथ ग्रहण का रिकॉर्ड उनके पास नहीं है। सबसे ज्यादा बार शपथ ग्रहण करने वाले बाकी मुख्यमंत्री कौन हैं वो भी हम आपको बता देते हैं। इन दोनों नेताओं के अलावा अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री गेगोंग अपांग भी पांच बार सीएम पद की शपथ ले चुके हैं। अस्सी, उन्नीस सौ अस्सी, उन्नीस सौ पचासी, उन्नीस सौ नब्बे, उन्नीस सौ पंचानवे में सीएम बने। हालांकि उन्नीस सौ निन्यानवे में कांग्रेस में टूट के बाद उन्हें पद से इस्तीफा देना पड़ा। दो हज़ार तीन में एनडीए का हिस्सा बनने के कुछ समय बाद अपांग दो हज़ार चार में एक बार फिर कांग्रेस में शामिल हो गए। इसके बाद वो एक बार फिर मुख्यमंत्री बने। उनका पांचवा कार्यकाल दो हज़ार सात तक चला।
मौजूदा समय में पांच बार मुख्यमंत्री बनने का रिकॉर्ड ओडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक के पास है, जो कि पहली बार साल 2000 में सीएम बने थे। 2019 में अपनी पार्टी बीजू जनता दल को जीत दिलाने के बाद पटनायक ने पांचवी बार सीएम पद की शपथ ली। इसी तरह मिजो मिजोरम के मुख्यमंत्री lal thanhawala भी पांच बार मिजोरम के मुख्यमंत्री पद की शपथ ले चुके हैं। lal thanhawala उन्नीस सौ चौरासी से उन्नीस सौ छियासी, उन्नीस सौ नवासी से तिरानवे, उन्नीस सौ तिरानवे से उन्नीस सौ अंठानवे, दो हज़ार आठ से दो हज़ार तेरह और दो हज़ार तेरह से 2018 तक पांच बार सीएम रहे हैं। सबसे लंबे समय तक मुख्यमंत्री रहने वाले नेताओं की लिस्ट में एक नाम और है, वो है एम karunanidhi का, जो कि तमिलनाडु के मुख्यमंत्री के रूप में पहली बार उन्नीस सौ उनहत्तर से 1971 के बीच, फिर 1971 से 1976 तक के बीच मुख्यमंत्री रहे हैं और उनका अगला कार्यकाल उन्नीस सौ नवासी से उन्नीस सौ इक्यानवे तक चला। इसके बाद चौथा कार्यकाल उन्नीस सौ छियानवे से 2001 तक रहा और पांचवा कार्यकाल 2006 से 2011 तक चला। पंजाब के प्रकाश सिंह बादल भी पांच बार सीएम के तौर पर शपथ लेने का रिकॉर्ड बना चुके हैं। वे पहली बार 1970 से 1971 तक, फिर 1977 से 1980 तक, बड़ा कम कम समय के लिए जो बने हैं उनको शपथ लेने का रिकॉर्ड ज़्यादा उनका बना और यही वजह है कि nitish kumar के पास सबसे बड़ा रिकॉर्ड हो गया आठ बार शपथ लेने का। और उन्नीस सौ संतानवे से 2002 तक राज्य की कमान बादल ने संभाली थी भाजपा के साथ 2007 से लेकर 2012, फिर 2012 से 2017 में भी उन्हें सीएम पद मिला। हिमाचल प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री यशवंत सिंह परमार भी पांच बार राज्य के सीएम पद पर रहे, उन्नीस सौ बावन से उन्नीस सौ छप्पन, तिरसठ से सड़सठ, सड़सठ से इकहत्तर और तीन बार वो सीएम पद पर रहे। इसके बाद उन्हें उन्नीस सौ बहत्तर से 1977 तक एक बार फिर मुख्यमंत्री पद पर रहने का मौका मिला था। और पांच बार मुख्यमंत्री बनने वाले नेताओं में एक नाम राजस्थान के सीएम मोहनलाल सुखाड़िया का भी है, जो महज 38 साल की उम्र में सीएम बन गए थे। उनका पहला कार्यकाल उन्नीस सौ चौवन से उन्नीस सौ सत्तावन, फिर उन्नीस सौ सत्तावन से उन्नीस सौ बासठ, उन्नीस सौ बासठ से उन्नीस सौ सड़सठ और पांचवा कार्यकाल उन्नीस सौ सड़सठ से उन्नीस सौ इकहत्तर तक चला। इन सब के अलावा कई और नेताओं ने तीन से लेकर पांच बार तक अलग-अलग राज्यों में मुख्यमंत्री पद संभाला। इन बड़े नामों में गोवा के प्रताप सिंह राणे, नागालैंड के एस सी जमीर, नेफियू रियो जैसे नाम शामिल हैं। इसके अलावा मध्य प्रदेश के सीएम शिवराज सिंह चौहान, मणिपुर के ओकराम इबोबी सिंह, असम के तरुण गोगोई, बंगाल के विधान चंद्र रॉय और बिहार के श्री कृष्ण सिन्हा जैसे नाम शामिल हैं। लेकिन सबसे बड़ा नाम अब रिकॉर्ड में आ गया है nitish kumar का। बार बार शपथ ली है, सबके साथ शपथ ली है और अच्छा कोई रिकॉर्ड बनेगा सबके साथ समीकरण बैठाने का तो उसमें भी nitish kumar का नाम आ जाएगा। क्या विरोधी, कोई विरोधी होता है वो दोस्त बन जाता है, जो दोस्त होता है वो विरोधी हो जाता है। इसका भी ज़बरदस्त रिकॉर्ड nitish kumar के साथ है।
डाउनलोड करें Amar Ujala ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।